हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा After Effects में CC में कलर करेक्शन के बारे में। ये हमारी एक स्टिल इमेजेस है, ये वाली। यहाँ पे हमें इस फोटो पे हमें कलर करेक्शन करनी है, सपोज कीजिए। तो क्या करना होगा इसके लिए, सबसे पहले इसमें हमारे पास तीन ऑप्शन होते हैं कलर करेक्शन करने के। या तो आप इस क्लिक पे क्लिक करके यहाँ से आप इफेक्ट में जाते हैं और ये होता है आपका कलर करेक्शन का ऑप्शन। यहाँ पे ये हमारे पास में इतने सारे इफेक्ट है, black and white, brightness, contrast वगैरह सारी चीज़ें इसमें रखी हुई हैं इस टाइप से। यहाँ से भी आप किसी चीज़ को पिक कर सकते हो, कलर को क्लिक कर सकते हो। ये देखिए कर्व किया मैंने इस पर, एफ थ्री प्रेस किया और यहाँ से मैं इसकी ब्राइटनेस, कंट्रास्ट वगैरह बढ़ा देता हूँ। ये देखिए इस टाइप से। यहाँ पे आर जी बी मोड है, रेड बढ़ाना है, इसमें रेड बढ़ा सकते हैं हम इस टाइप से। इसको हम डिलीट कर देते हैं। दूसरा ऑप्शन होता है आपके पास में यहाँ पे इफेक्ट प्रेजेंट में, यहाँ से भी आप कर्व्स लिखना चाहें, ये देखिए यहाँ से भी आप कलर करेक्शन कर सकते हैं। सीसी टोन डाल देता हूँ मैं इस पर, ये देखिए इस टाइप की आपकी इमेज हो गई। ये हमारे पास में इफेक्ट कंट्रोल इस टाइप से यहाँ पे आ जाता है। यहाँ से आप चाहें किसी भी इमेज में थोड़ा बहुत चेंज करना चाहें, इस टाइप की इमेज रखना चाहें तो इस टाइप की इमेज रख सकते हैं। ये देखिए चाहें तो वीडियो क्लिप में भी आप ऐसा कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो है ना कलर करेक्शन में ही सिर्फ इसमें स्टिल इमेज इस पर ही कर पाएंगे, वीडियो क्लिप में भी कर सकते हैं आप ऐसा। और एक तीसरा ऑप्शन जो होता है हमारे पास में वो होता है इफेक्ट में। यहाँ से हम क्लिक करेंगे इस पर, यहाँ पे क्लिक किया, उसके बाद हम सीधा गए यहाँ पे इफेक्ट में। इफेक्ट में हम क्लिक करते हैं, ये देखिए अभी हमने इमेज को सिलेक्ट नहीं किया है, इसको सिलेक्ट कीजिए सिंपली और यहाँ पे जाइए आप इफेक्ट कंट्रोल में। ये देखिए यहाँ से हम सीधा इस पे आते हैं, यहाँ पे, और यहाँ पे आपके पास में होते हैं ये कलर करेक्शन। सेम वही चीज़ जो हमने यहाँ पे की थी, सेम वही चीज़ यहाँ पे भी है। ये देखिए, ये है कलर लिंक या बैलेंस। कलर बैलेंस जब हम ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद में कलर बैलेंस हमारा यहाँ पे आ जाता है, इस पॉइंट पे। यहाँ ये इफेक्ट कंट्रोल होता है, ये वाला, जिसको हम शॉर्ट कमांड F3 करके प्रेस करके ऑन करते हैं। अब यहाँ पे हम करते हैं, यहाँ पे ये देखिए रेड हम प्रेस कर रहे हैं, ग्रीन बढ़ा रहे हैं इसमें, और इन सबको हम थोड़ा-थोड़ा बढ़ा लेते हैं। ये देखिए इस टाइप से हम इसको बढ़ा देते हैं यहाँ से। ये देखिए पिंक बढ़ा दिया, ब्लूनेस बढ़ा दिया, इस टाइप से। तो ये आपकी इमेज इस टाइप से आ गई है। तो फ्रेंड्स ये है हमारा कलर करेक्शन का यूज। इसमें चाहें तो आप animation भी दे सकते हैं स्टिल इमेज में, और चाहे फुटेज में भी animation दे सकते हैं। ये देखिए यहाँ से मैं एक स्केल यहाँ पे लगाता हूँ की फ्रेम, और इसको मैं थोड़ा सा इस टाइप से जूम कर देता हूँ। ये देखिए इस टाइप से आप की फ्रेमिंग भी इसमें दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा कलर करेक्शन का use. So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.